अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं ज़ीशान अली आपका Chemistry टीचर। बेटा हम Chapter 6 Solutions पढ़ रहे हैं और आज हम इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे और वो है Comparison between true solution, Colloids and suspension. चलिए मूव करते हैं बोर्ड की तरफ। सबसे पहले बात आज हम करेंगे Solutions की, ट्रू Solutions. पहला फीचर, सॉल्यूशन के पार्टिकल्स का साइज वेरी स्मॉल होता है और उन पार्टिकल्स का जो डायमीटर है वो ten raise to power minus eight centimetre होता है। ट्रू सॉल्यूशन एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है दो या दो से ज्यादा सब्सटेंसेस का, और इस होमोजीनियस मिक्सचर में जो पार्टिकल हैं वो वेरी स्मॉल होते हैं। अगर हम सॉल्यूशन के सेकंड फीचर की बात करें, this is a homogeneous mixture, mean to say solution के पार्टिकल्स होमोजीनियस मिक्सचर बनाते हैं और सॉल्यूशन में प्रेजेंट हो सकते हैं दो या दो से ज्यादा कंपोनेंट्स, मगर थ्रू आउट एक ट्रू सॉल्यूशन होमोजीनियस होगा। अगर हम बात करें थर्ड फीचर की, particles can not be seen with naked eye. Naked eye से हम ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल को नहीं देख सकते और ये एक सिंपल पैरामीटर है आइडेंटिफाई करने का कि हमारे पास जो मिक्सचर है वो सॉल्यूशन है, कोलाइड है या सस्पेंशन है। अगर विद नेक्ड आई हम मिक्सचर के पार्टिकल को नहीं देख पा रहे तो उस मिक्सचर को हम बोलेंगे ट्रू सॉल्यूशन।
अब हम बात करते हैं फोर्थ फीचर की। Particles can easily pass through filter paper, यानी ट्रू सॉल्यूशन के जो पार्टिकल्स हैं वो इजीली पास थ्रू हो जाते हैं फिल्टर पेपर से। और अगर हम बात करें नेक्स्ट फीचर की, solution can not show Tyndall effect. बेटा सबसे पहले हमने अंडरस्टैंड करना है कि ये टाइंडल इफेक्ट क्या होता है। जब बीम ऑफ लाइट सॉल्यूशन में से गुजरती है तो कोई डिस्पर्शन नहीं होती। Without dispersion light pass through हो जाती है सॉल्यूशन से। तो इसे भी हम कह सकते हैं पैरामीटर रिकॉग्नाइज करने का कि हमारे पास जो मिक्सचर है ये सॉल्यूशन है, कोलाइड है या सस्पेंशन है। अगर मिक्सचर से लाइट की बीम विदाउट डिस्पर्शन गुजर जाए तो हम उस मिक्सचर को बोलेंगे कि ये ट्रू सॉल्यूशन है। और हमारे पास बहुत सारी एग्जांपल्स हैं ट्रू Solutions की, जैसे glucose in water, common salt in water etcetera. बिल्कुल इसी रिस्पेक्ट से डियर स्टूडेंट्स हम डिस्कस करेंगे Colloids को। तो Colloids को डिस्कस करने के लिए हम मूव करेंगे नेक्स्ट बोर्ड की तरफ। Colloids, कोलाइड के पार्टिकल रिलेटिवली लार्ज साइज के होते हैं as compared to the particles of true solution. Colloid के पार्टिकल्स कंपोज होते हैं ग्रुप ऑफ एटम्स पर, ग्रुप्स ऑफ मॉलिक्यूल्स पर या ग्रुप ऑफ आयंस पर, जबकि ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल्स कंपोज होते हैं इंडिविजुअल एटम्स पर, आयंस पर या मॉलिक्यूल्स पर। कोलाइड का second feature, colloids are actually heterogeneous mixture.
तो Colloids नजर आते हैं विद नेक्ड आई कि ये होमोजीनियस होते हैं, but in actual practice colloids are heterogeneous mixtures और इनके पार्टिकल सफिशिएंट टाइम लेते हैं for settling down at the bottom of the beaker. तो हम कह सकते हैं Colloids क्वाइट स्टेबल होते हैं as compare to the suspensions. Third feature, particles cannot be seen with naked eye. Just like true solutions, colloid के पार्टिकल्स भी हम विद नेक्ड आई देख नहीं सकते, जैसा हमने पहले फीचर में डिस्कस किया है। Fourth, the particles of colloids can pass through filter paper. जिस तरह ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल फिल्टर पेपर में से पास थ्रू हो जाते हैं, बिल्कुल वैसे ही कोलाइड के पार्टिकल्स भी फिल्टर पेपर में से पास थ्रू हो जाते हैं। Fifth feature, colloids show Tyndall effect. Tyndall effect mean dispersion of light beam after passing through the mixture. True solution के बरक्स कोलाइड शो करते हैं टाइंडल इफेक्ट, यानी जब बीम ऑफ लाइट कोलाइड में से गुजरती है तो डिस्पर्स हो जाती है, और उसकी रीजन कि जो पार्टिकल्स हैं कोलाइड के वो रिलेटिवली बिगर होते हैं देन ट्रू Solutions. तो बहुत सारी एग्जांपल्स हैं हमारे पास Colloids की, जैसे ब्लड है, जैसे मिल्क है, जैसे टूथपेस्ट है, जैसे जेलीज हैं। और जिस तरह डियर स्टूडेंट्स हमने डिस्कस किया है ट्रू सॉल्यूशन को, कोलाइड को विद डिफरेंट एस्पेक्ट्स, बिल्कुल वैसे ही हम बात करेंगे सस्पेंशंस की। तो सस्पेंशन को डिस्कस करने के लिए हम मूव करेंगे नेक्स्ट बोर्ड की तरफ। सस्पेंशन, डियर स्टूडेंट्स वर्ड पे गौर कीजिएगा, सस्पेंशन यानी ऐसा मिक्सचर जिसके पार्टिकल सस्पेंडेड हों।
in the mixture. पहला feature, particles of suspension are of larger size as compared to the particles of true solution and particles of colloids. और इनका डायमीटर होता है 10 raised to power minus five centimeter. यानी सस्पेंशन के जो पार्टिकल्स हैं उनका डायामीटर, उनका साइज ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल से और कोलाइड के पार्टिकल से ज्यादा होता है। सेकंड फीचर की बात करें, सस्पेंशंस आर हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स, यानी जो पार्टिकल हैं सस्पेंशन के वो जल्दी सेटल डाउन हो जाते हैं at the bottom of the beaker. Third feature की बात करें, particles of suspension can be seen with naked eye. With naked eye हम ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल्स को और कोलाइड के पार्टिकल को देख नहीं सकते, लेकिन विद नेक्ड आई हम सस्पेंशन के पार्टिकल्स को इजीली देख सकते हैं। तो ये भी हमारे पास एक पैरामीटर हो गया कि हम कैसे कंपेयर करेंगे सॉल्यूशन को, कोलाइड को और सस्पेंशन को। यानी जो ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल्स हैं और कोलाइड के पार्टिकल्स हैं वो विद नेक्ड आई हमें नजर नहीं आते, लेकिन सस्पेंशन के पार्टिकल्स को हम इजीली देख सकते हैं विद नेक्ड आई। अगर हम बात करें फोर्थ फीचर से, the particles of suspension can not pass through filter paper, यानी फिल्टर पेपर में से सस्पेंशन के पार्टिकल पास थ्रू नहीं हो पाते, जबकि इसके बरक्स बात करें सॉल्यूशन के पार्टिकल्स और Colloids के पार्टिकल फिल्टर पेपर में से पास थ्रू हो जाते हैं।
जब हम लाइट को पास थ्रू करते हैं सस्पेंशन से तो लाइट ब्लॉक हो जाती है, यानी लाइट पास थ्रू नहीं हो पाती सस्पेंशन से। हमने बात की थी टाइंडल इफेक्ट की, जो शो करते हैं Colloids और नहीं शो करते ट्रू सॉल्यूशन, लेकिन लाइट को ब्लॉक कर लेते हैं सस्पेंशन। यानी सस्पेंशन वो मिक्सचर है जिसमें से लाइट पास थ्रू नहीं हो सकती। और अगर हम एग्जांपल्स की बात करें सस्पेंशन की, पेंट्स हैं, मिल्क्स ऑफ मैग्नीशिया है या चॉक इन वाटर है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हमने इन डिटेल डिस्कस किया है differences between true solution, colloids and suspension. Next lectures में हम Chapter 6 की एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। उस वक्त तक के लिए बेटा अल्लाह हाफिज।